बच्चों, मेरा नाम Shilpa Patel from Samarpan Gnyan School. हमने हमारे पार्ट वन में लेसन नंबर तीन नादान दोस्त पढ़ा था। उसमें हमने श्यामा और केशव के बारे में पढ़ा कि श्यामा और केशव अंडों को की हिफाजत किस तरह कर रहे थे। आगे हम देखते हैं लेसन पेज नंबर है बीस। श्यामा अपने भैया को पूछती है कि भैया बच्चे हैं? केशव तीन अंडे हैं, तभी बच्चे, अभी बच्चे नहीं निकले हैं। अपनी बहन को उत्तर देता है कि यहाँ पर तीन अंडे हैं, लेकिन बच्चे अंडों में से बाहर नहीं आए हैं। श्यामा, भैया मुझे थोड़े दिखाओ तो सही कि अंडे कैसे हैं, कितने बड़े हैं। केशव कहता है, दिखा दूंगा, पहले जरा चिथड़े ले आ, नीचे बिछा दूं। बेचारे अंडे तिनकों पर पड़े हैं, घास के तिनकों पर ही अंडे ऐसे रखे हुए हैं। कपड़ों के टुकड़े लेकर आ, जो हम नीचे बिछा देते हैं। श्यामा दौड़कर अपनी पुरानी धोती फाड़कर एक टुकड़ा लाई। केशव ने झुककर कपड़ा ले लिया। उसकी कई तरह तह करके उसने एक गद्दी बनाई और उसे तिनकों पर बिछाकर तीनों अंडे धीरे से उस पर रख दिए। श्यामा ने फिर वापस कहती है कि हमको भी भैया दिखाओ ना। केशव कहता है श्यामा को कि दिखा दूंगा, पहले जरा वह टोकरी तो लेकर आ, मुझे दे दो, ऊपर छाया बना देते हैं। श्यामा ने टोकरी नीचे से दे दी, बोली अब तुम उतर आओ, मैं भी तो देखूं कि अंडे कैसे हैं, कितने बड़े हैं। केशव ने टोकरी को एक टहनी से टिकाकर कहा, जा दाना और पानी की प्याली ले आ, मैं उतर आऊं तो तुझे दिखा देता हूँ। पहले दाने की और पानी की टोकरी लेकर चली आ जल्दी जल्दी। श्यामा प्याली और चावल भी लाई। केशव ने टोकरी के नीचे दोनों चीज़ें रख दी और आहिस्ता से उतर आया। श्यामा ने गिड़गिड़ाकर कहा, अब हमको भी चढ़ा दो भैया। केशव कहता है, नहीं नहीं, तू गिर जाएगी। न गिरूंगी भैया, तुम नीचे से मुझे पकड़ के रखो, मैं नहीं गिरूंगी, मुझे भी देखना है अंडे। केशव ने केशव कहता, ना भैया, कहीं तू गिर गिर पड़ी तो अम्मा मुझे बहुत डांटेगी, मेरी तो चटनी ही बना देगी। कहे कि तूने ही चढ़ाया था, क्या करेगी देखकर। अब अंडे बड़े आराम से हैं, जब बच्चे निकलेंगे तो हम उसको पालेंगे, बड़ा करेंगे, लेकिन मैं तुझे ऊपर नहीं चढ़ाऊंगा, मुझे मम्मी की डांट नहीं खानी है। दोनों चिड़िया बार बार कानिस पर आती थी और बगैर बैठे ही उड़ जाया करती थी। केशव ने सोचा, हम लोगों के डर से नहीं बैठती। स्टूल उठाकर कमरे में रख आया। चौकी जहाँ की थी वहाँ रख दी। श्यामा ने आंखों में आंसू भरकर कहा, तुमने मुझे नहीं दिखाया, मैं अम्मा जी से कह दूंगी कि हमने कानिस पर अंडे के साथ ऐसा किया है। केशव कहता है, अम्मा जी से कहेगी तो बहुत मारूंगा, कह देता हूँ। श्यामा को केशव धमकी दे रहा है कि मम्मी को नहीं बताना है। तो तुमने मुझे दिखाया क्यों नहीं, और गिर पड़ती तो चार सर न हो जाते। जब श्यामा जिद कर रही थी तो केशव कहता है, तू जो गिर जाती तो तेरे सर के चार टुकड़े हो जाते, हो जाते तो हो जाते, देख लेना मैं कह ही दूंगी, कोई बात नहीं मुझे सर में लगता तो, लेकिन तुझे दिखाना ही था मुझे, क्यों नहीं दिखाना, अभी तो मैं मम्मी को बता दूंगी। इतने में कोठरी का दरवाज़ा खुला और माँ ने धूप से आंखों को बचाते हुए कहा, तुम दोनों बाहर कब निकल आए? मैंने कहा न कहा न था कि दोपहर को न निकलना। किसने किवाड़ खोला? किवाड़ केशव ने खोला था, लेकिन श्यामा ने माँ से यह बात नहीं कही। किवाड़ तो केशव ने खोली थी, लेकिन श्यामा माँ को नहीं बताती है। उसे डर लगा कि भैया उसको मारेंगे। केशव दिल में कांप रहा था कि कहीं श्यामा कह न दे। डर रहा था केशव कि वह श्यामा उसकी बहन मम्मी को बोल ना दे। अंडे न दिखा दिखाए थे ना, श्यामा को अंडे नहीं दिखाए थे, इसलिए केशव डर रहा था कि वह मम्मी को बता देगी। इससे अब उसको श्यामा पर विश्वास न था। श्यामा सिर्फ मोहब्बत के मारे चुप थी या इस कसूर में हिस्सेदार होने की वजह से इसका फैसला नहीं किया जा सकता। श्यामा दोनों ही बातें, शायद दोनों ही बातें थी।
माँ ने दोनों को डांट डपट कर फिर कमरे में बंद कर दिया। दोनों को डांटा और माँ ने वापस बुला दिया क्योंकि बाहर धूप बहुत ही लू चल रही थी। धीरे धीरे उन्हें पंखा जलने लगी। अभी सिर्फ दो बजे थे, बाहर तेज लू चल रही थी। अब दोनों बच्चों को नींद आ गई, दोनों सो गए। चार बजे यकायक श्यामा की नींद खुल जाती है। श्याम शाम के चार बजे श्यामा की आंख खुल जाती है। किवाड़ खुले हुए थे। वह दौड़ी हुई कानिश के पास आई और ऊपर की तरफ ताकने लगी। दौड़ती दौड़ती वह कानिश की तरफ आती है और ऊपर देखने लगती है। टोकरी का पत, पता न था। संयोग से उसकी नज़र नीचे गई और वह उल्टे पांव दौड़ती हुई कमरे में जाकर जोर से बोली, भैया अंडे तो नीचे पड़े हैं, बच्चे उड़ गए। जल्दी जल्दी अपने भैया के पास जाती है और कहती है कि भैया चलो चलो, अंडे नीचे गिरे हुए हैं, शायद से बच्चे उड़ गए हैं अंडे में से। केशव घबरा कर उठा और दौड़ा हुआ बाहर आया तो क्या देखता है कि तीनों अंडे नीचे टूटे पड़े थे और उसने कोई चुने की सी चीज़ बाहर निकल आई है। पानी की प्याली भी एक तरफ टूटी पड़ी है। उसके चेहरे का रंग उड़ गया। सहमी हुई आंखों से जमीन की तरफ देखने लगा। श्यामा ने पूछा, बच्चे कहाँ उड़ गए भैया? केशव ने करुण स्वर में कहा, बच्चे नहीं निकले हैं, ये अंडे तो फूट गए हैं। श्यामा और बच्चे कहाँ गए? श्यामा वापस पूछ रही है कि भैया बच्चे कहाँ गए? केशव कहता है, तेरे सर में देखती नहीं है, अंडों में से उजला उजला पानी निकल आया है, वही तो दो चार दिनों में बच्चे बन जाती। माँ ने सोटी हाथ में लिए हुए पूछा, तुम दोनों वहाँ धूप में क्या कर रहे हो? वापस मम्मी उसको बुलाती है। माँ श्यामा ने कहा, अम्मा जी चिड़िया के अंडे टूटे पड़े हैं। वो लोग कहते हैं कि मम्मी मम्मी यहाँ पर चिड़िया के अंडे टूट गए हैं। माँ ने आकर टूटे हुए अंडों को देखा और गुस्से से बोली, तुम लोगों ने अंडों को छुआ होगा। माँ को तो पता ही चल गया कि अंडे उन लोगों ने छुए होंगे। अब तो श्यामा को भैया पर जरा भी तरस न आया। उसी ने शायद अंडों को इस तरह रख दिया कि वह नीचे गिर पड़े। इसकी उसे सजा मिलनी ही चाहिए। बोली, इन्होंने अंडों को छेड़ा था अम्मा जी। श्यामा अपनी अम्मा को बता देती है। माँ ने केशव से पूछा, क्यों रे? केशव भीगी बिल्ली बना खड़ा रहा। माँ, तू वहाँ पहुँचा कैसे? माँ बोलती है, तू वहाँ तक पहुँचा कैसे? कानिश तक तेरे हाथ पहुँचे कैसे? श्यामा कहती है, माँ, चौकी पर स्टूल रखकर चढ़े अम्मा जी। चौकी पर एक चौकी उसके ऊपर उन्होंने स्टूल रखा और वो चढ़े थे। केशव कहता है, तू भी तो स्टूल थामे खड़ी थी। वो अम्मा से कहता है, केशव की श्यामा ने स्टूल नीचे से पकड़ा हुआ था, तुम्ही ने तो कहा था। माँ कहती है, तू इतना बड़ा हुआ, तुझे अभी इतना भी नहीं मालूम कि छूने से चिड़ियों के अंडे गंदे हो जाते हैं, चिड़िया फिर उन्हें नहीं सेती। श्यामा ने डरते डरते पूछा, तो क्या चिड़िया ने अंडे गिरा दिए हैं अम्मा जी? माँ अब उसको समझा रही है कि छूने से अंडे बिगड़ जाते हैं और वैसे अंडे वापस वो नहीं सेती है। माँ और क्या करती, केशव के सिर इसका पाप पड़ेगा। हाय हाय, तीन जाने ले ली दुष्ट ने। माँ कहती है कि तीन जाने तूने केशव ले ली, अनजाने में ये सब हुआ था। केशव रोनी सूरत बनाकर बोला, मैंने तो सिर्फ अंडों को गंदी गद्दी पर रख दिया था अम्मा जी। माँ को हंसी आ गई, मगर केशव को कई दिनों तक अपनी गलती पर अफसोस होता रहा। अंडों की हिफाजत करने की जोग में उसने उनका सत्यानाश कर डाला। इसे याद कर वह कभी-कभी रो पड़ता था। दोनों चिड़िया वहाँ फिर न दिखाई दी। यहाँ पर दोनों बच्चों की बात कही गई है। वह दोनों अंडों की हिफाजत करने के लिए निकले थे, लेकिन उन लोगों को पता ही नहीं था दोनों को, केशव और श्यामा को, कि अंडों को छूते तो वह अंडे गंदे हो जाते हैं और फिर चिड़िया उनको कभी नहीं सेती थी, उनमें से कभी बच्चे नहीं निकलते थे। तो बच्चों, हाँ, यहाँ पर हमारा लेसन समाप्त होता है। धन्यवाद।